Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Atharv Dwivedi vlogs. तो फ्रेंड्स, सर्दियाँ आ चुकी हैं और सर्दियों में हम आज इस बार डाल रहे हैं हरी मिर्च का अचार। तो इसके लिए पहले इसको कट करके एक दिन के लिए धूप में डाल दिया था। ये देखिए, धूप में रखा था। फिर इसके बाद है शाम को मैं इसको लेके आई थी, थोड़ा ठंडा होने दी थी क्योंकि धूप में रखा था तो बहुत गर्म हो चुकी थी हरी मिर्च। तो ये सब मसाले मैंने पहले से रेडी कर लिया था, लहसुन छील के रख लिया था। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं इसमें अदरक मिलाना तो अदरक भी डाल सकते हैं, बट मैं सिर्फ प्लेन हरी मिर्च का अचार डाल रही हूँ क्योंकि इसको मतलब तुरंत ही खाना था। इंस्टेंट बनाने के लिए इसे फ्राई करके भी बना सकते हैं मिर्च को, बट मैं इसको सात दिन के बाद यूज़ करूँगी, इसलिए इसमें मैंने अदरक नहीं डाला था क्योंकि अदरक को गलने में बहुत टाइम लगता है। तो ये देखिए, ये सब मैंने मसाले रेडी कर लिए थे, धनिया पाउडर और मस्टर्ड सीड का पाउडर, मतलब सरसों हमारे इधर जिसको सरसों बोलते हैं, आपके इधर और राई भी बोलते हैं, हमारे इधर सरसों भी बोलते हैं, राई भी बोलते हैं। राई का पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और हल्दी और थोड़ा सा अचार का मसाला खट्टापन के लिए, नमक और जीरा पाउडर भी मिलाया मैंने, सब कुछ इसमें मिलाया। जो अचार का मसाला होता है मैंने सब कुछ इसमें मिलाया और नमक और ऑयल इसमें तेल और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने डाला। और मैं थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे मसाला मिला रही थी कि देखती जा रही थी कि ज़्यादा ना हो, और सेम मात्रा में सब, सभी मात्रा में मैंने सबको मिलाया। और देखिए, और थोड़ा थोड़ा करके तेल भी मिला रही थी क्योंकि ज़्यादा तेल का यूज़ मुझे नहीं करना था क्योंकि मुझे तुरंत के लिए रखना था, और तो इसीलिए सोच रही थी कि ज़्यादा तेल ना डालूँ। तो देखिए फाइनली फ्रेंड, क्योंकि ऊपर से भी तेल डालना पड़ता है इसको ना, दबाने के बाद डब्बा में, जिस भी डिब्बा में कंटेनर में हम रखते हैं अचार को, तो उसके ऊपर से भी थोड़ा तेल डालना पड़ता है क्योंकि जिससे अच्छे से अचार वो हो जाए। तो ये देखिए, मैं मेरा अचार बन के ये देखिए सारा मस, मसाले जो मैंने बनाया था ये मिक्स होके रेडी हो चुके थे। अब मैं इसको एक कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में पैक कर दूँगी। तो ये मेरा डिब्बा है, इसमें पहले मैं मार्केट का अचार लेके आई थी, तो मैं सोची कि इसी में रख देती हूँ, ख़त्म हो चुका था मार्केट का अचार, तो सोची कि इसी में डाल देती हूँ क्योंकि इसमें का खट्टापन भी इसमें चढ़ जाएगा। और तो देखिए मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और देखिए कलर भी बहुत प्यारा खिल के आया और तेल की भी मात्रा सही लग रही है इसमें, और थोड़ा ऊपर से भी मिला दूँगी बाद में। तो चलिए अब हम इसको एक कंटेनर में डालते हैं डिब्बा में। और फ्रेंड मैंने बोला था ना कि ये पहले इसमें आम का अचार था, तो मैं सोची इसी में डाल देती हूँ, ऑयल भी लगा हुआ है और इसका खट्टापन भी इसमें चढ़ जाएगा। तो ये देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ।
और फ्रेंड इसको मैं सात दिन के बाद यूज़ करूँगी। और फ्रेंड सर्दियों में वैसे भी मिर्च का, हरी मिर्च का अचार अच्छा लगता है। तो मैं अभी, मैं ठंडी में फ़र्स्ट मिर्ची का अचार ऐसे बना रही हूँ। वैसे मैं नहीं बनाती हूँ, पर ऐसे ही मन हुआ कि चलो इस बार हरी मिर्च की अचार डालती हूँ। तो चलिए इसीलिए सोचे चलिए आपके साथ भी अपना वीडियो शेयर करते हैं कि मैं कैसे अचार डालती हूँ हरी मिर्च का। तो ये देखिए फाइनली फ्रेंड ये मैंने इसको हाथ से भी अच्छे से फिर दबाया था, क्योंकि अगर कहते हैं ना स्पेस रह जाता तो जल्दी ख़राब होता है अचार। तो ये देखिए इसमें चम्मच से दबाने के बाद मैंने इसको हाथ से भी थोड़ा दबाया अच्छे से। तो फाइनली देखिए फ्रेंड मेरा अचार अच्छे से रख गया है। अब इसमें सूखा मसाला थोड़ा ऊपर से डाल दूँगी, ऐसे राई का पाउडर या जिसको आप हम लोग बोलते हैं सरसों का पाउडर, वो ऊपर से डाल दिया और इसको ढक्कन लगा के रख देंगे पाँच छः दिन के बाद यूज़ करेंगे। तो ये देखिए मैंने पाँच छः दिन के बाद मैंने अचार निकाला तो इसका कलर ऐसे हो गया और मिर्च भी थोड़ी सी अच्छी सी गल गई। तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye friend.